Explain with deep में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं Fate the Winx Saga season two के एपिसोड नंबर सिक्स की कहानी को। जो लोग इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हम लेटेस्ट मूवीज़ या वेब सीरीज़ की एक्सप्लेनेशन करें तब आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। कहानी की शुरुआत में सभी फेरीज सिल्वा के सामने खड़ी होती हैं। सिल्वा इन सभी को बोल रहा है कि किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि आज ग्रेवयार्ड के अंदर क्या हुआ है। साथ ही सिल्वा ब्लूम को एक गैजेट पहनाता है जिसकी वजह से ब्लूम कभी जादू नहीं कर पाएगी और बताता है कि ब्लूम पर केस चलने वाला है और इस केस को हेड करने वाली क्वीन लूना होंगी। सिल्वा रोजलिंड का एक मैसेज दिखाता है जिसमें वह बोलती है कि रोजलिंड की हत्या हमारे लिए एक बड़ा नुकसान है, जिसने भी रोजलिंड को मारा हम उसे नहीं छोड़ेंगे और यह काम ब्लड विच ने किया है, लेकिन उनका लीडर सेबेस्टियन हम उसे भी नहीं छोड़ेंगे। अगली सुबह ब्लूम देर से उठती है। उसके पास स्टेला और आयशा आती हैं। ये दोनों मिलकर ब्लूम को हौसला देती हैं और बताती हैं कि हम सबको तुम्हारी ज़रूरत है क्योंकि तुम एक ड्रैगन फ्लेम हो, हम तुम्हें कुछ भी नहीं होने देंगे। मूसा भी सिल्वा के पास जाती है और बोलती है कि मुझे भी काम दो क्योंकि मुझे एल्फिया के अंदर रहना है, अगर मैं काम नहीं करूंगी तो मुझे स्कूल से निकाल दिया जाएगा। इसलिए डेन और रिवन उसे एक जगह पर लेकर आते हैं। यह एक गंदगी का ढेर होता है जिसे ये तीनों मिलकर हटाना चाहते हैं। टेरा और फ्लोरा दोनों मिलकर लैब से एक केमिकल को चुरा कर लेकर आती हैं और ये सीधी ग्रेवयार्ड की तरफ जाती हैं, लेकिन देखने पर पता चलता है कि ग्रेवयार्ड के अंदर बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी है। यहीं पर कैट होती है और इनको बताती है कि तुम लोग कल आना क्योंकि कल मैं अकेली यहाँ पर सिक्योरिटी कर रही होंगी। ब्लूम अपने बैग को पैक कर रही है। वहीं दरवाजे पर स्काई आता है। वह ब्लूम से मिलना चाहता है लेकिन ब्लूम दरवाज़ा नहीं खोलती, वह अकेला रहना चाहती है, इसलिए स्काई वहाँ से चला जाता है। आयशा भी इस बात से परेशान है कि उसके पास ग्रे का कॉल या मैसेज क्यों नहीं आया, इसलिए वह ग्रे के पास वॉइस नोट्स छोड़ रही है। ग्रे को वॉइस नोट्स तो मिल जाते हैं लेकिन वह सीधा सेबेस्टियन से मिलता है। रात को ब्लूम चुपके से अपने कमरे से बाहर चली जाती है और जंगल के अंदर बने एक छोटे से घर में जाती है। ऐसा लगता है मानो उसका कोई पीछा कर रहा हो। घर के अंदर जाकर ब्लूम पढ़ने लगती है। तभी वहीं पर अचानक से स्काई आ जाता है, लेकिन ब्लूम बोलती है कि मैं सभी के लिए खतरा हूँ, इसलिए सभी से दूर रहना चाहती हूँ, इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम भी यहाँ से चले जाओ, मैं अकेले रहना चाहती हूँ। ब्लूम यहाँ पर अकेले रहकर अपने पुराने दिनों को याद करती है जब उसने अपने पेरेंट्स का घर जला दिया था। लेकिन स्काई बाहर आकर जंगल में एक पत्थर पर ही बैठ जाता है। अगली सुबह तक मूसा ने वो सब गंदगी साफ कर दी जो रिवन और डेन मिलकर करना चाहते थे, और उसने इस गंदगी को इसलिए साफ किया है ताकि वह रिवन से ट्रेनिंग ले सके। यहीं पर रिवन और डेन भी होते हैं। जब मूसा और रिवन ट्रेनिंग करते हैं तब रिवन ट्रेनिंग के दौरान मूसा पर वार करता है और वह मूसा पर दया नहीं दिखाता, इसलिए मूसा बोल देती है कि तुम इतने अकड़ क्यों रहे हो। तब रिवन बताता है यह कोई मजाक नहीं है, यह असली ट्रेनिंग होती है जहाँ पर जान भी जा सकती है। हमें काफ़ी साल हो गए इस ट्रेनिंग को करते करते और तुम केवल कुछ ही दिन में ये ट्रेनिंग नहीं कर सकती। और वह वहाँ से चला जाता है। अब क्वीन लूना भी स्कूल के अंदर पहुंच चुकी है। वहीं हम टेरा और फ्लोरा को भी देखते हैं जो ग्रेवयार्ड के अंदर जा रही हैं। वहीं पर कैट होती है जो अकेली होती है। टेरा कैट के लिए कुछ खाने को लेकर आती है। साथ ही टेरा कैट के करीब आना चाहती है लेकिन यहाँ पर टेरा को पता चलता है कि केट तो पहले से ही किसी के साथ है, इसलिए टाइम न गवाते हुए ये लोग ग्रेवयार्ड के अंदर चले जाते हैं और वहां जाकर ये लोग अपना केमिकल डालते हैं, जिससे यहाँ पर बहुत सारा धुआं हो जाता है और ये धुआं धीरे धीरे आगे बढ़ता जाता है और जहाँ पर धुआं नहीं होगा तो वहां इन्हें पता चल जाएगा कि यहाँ पर मिस डाउलिंग की कब्र है। कुछ देर बाद ये धुआं भी काम का नहीं रहता। तब टेरा अपना जादू का इस्तेमाल करती है। तभी जमीन के अंदर से एक पौधा बाहर निकलता है। स्कूल के अंदर भी ब्लूम की सुनवाई शुरू हो चुकी है और स्टेला ब्लूम की वकील के तौर पर खड़ी है। ब्लूम पर इल्जाम होता है कि उसने रोजलिंड की हत्या की है और इसके लिए उसे सजा होगी और उसे सजा से बचना है तो उसे कुछ पुख्ता सबूत पेश करने होंगे जिसमें यह साबित हो सके कि उसने रोजलिंड की हत्या नहीं की। ब्लूम अपनी सफाई देते हुए बोलती कि रोजलिंड ने मुझ पर हमला किया था और मैंने भी अपना बचाव करने के दौरान उस पर हमला किया, इसलिए उस हमले में उसकी जान चली गई। साथ ही ब्लूम एक और बात बताती है कि डाउलिंग को मारने वाला और कोई नहीं बल्कि यह रोजलिंड थी और यह बात रोजलिंड ने मुझसे कही है। लेकिन क्वीन लूना उसकी बातों पर विश्वास नहीं करती। स्टेला को भी पता चल जाता है कि टेरा और फ्लोरा को कोई सबूत नहीं मिले हैं, इसलिए वह अपना एक गवाह पेश करना चाहती है और यह गवाह आयशा होती है। आयशा ब्लूम को बचाने के लिए सफाई देती है, बताती है कि किसी के लिए उसके माँ बाप का होना बहुत ज़रूरी है ताकि वह अपने जादू को बहुत अच्छे तरीके से कर सके। लेकिन ब्लूम के पास कोई पेरेंट्स नहीं है, इसलिए हम सब इस बात से हैरान हैं कि ब्लूम फिर भी इतना अच्छे तरीके से सब कुछ कर रही थी। साथ ही आयशा वह क्रिस्टल भी दिखाती है जिसकी वजह से ब्लूम का जादू आउट ऑफ कंट्रोल हो गया था और बताती है कि ब्लूम रोजलिंड को मारना नहीं चाहती थी बल्कि इस क्रिस्टल की वजह से उसका जादू आउट ऑफ कंट्रोल हो गया, इसलिए रोजलिंड की जान गई है। लेकिन क्वीन लूना आयशा की बात से सहमत नहीं है और वो आयशा की बात को खारिज करती है। आयशा भी बोलती है कि ब्लूम बिल्कुल सही है, मुझे लोगों की पहचान है। तब क्वीन लूना बताती है कि तुम ग्रे को डेट कर रही हो और ग्रे के सारे रिकॉर्ड फर्जी हैं, इसलिए तुम ये बात तो बोलो ही मत कि तुम लोगों की पहचान करती हो। इसलिए ग्रे वहां से रोती हुई चली जाती है और आयशा सीधा बिएट्रिक्स के पास जाती है ताकि वह ग्रे के रिकॉर्ड को चेक कर सके। क्वीन लूना अपनी बेटी स्टेला को बोलती है कि तुमने लेटर में सही कहा था। ब्लूम जानना चाहती है कि आखिर क्या कहा था। स्टेला ने इसी लेटर के जरिए अपनी माँ से वह क्रिस्टल मंगवाया था और उस लेटर में स्टेला ने चेतावनी देते हुए लिखा था कि ब्लूम बहुत खतरनाक है, लेकिन अब उसे कोई खतरा नहीं है क्योंकि मैं उसके पास रहती हूँ। अगर फिर भी कुछ खतरनाक नजर आया तो हम उसका फायदा उठा लेंगे। ब्लूम भी अपने गुनाहों को कबूल कर लेती है और सजा भुगतने के लिए तैयार है, इसलिए क्वीन लूना उसे बीस साल के लिए नजरबंद की सजा सुनाती है, जो ब्लूम और उसके दोस्तों के लिए बहुत ज्यादा है और ब्लूम को एक जगह कैद कर दिया जाता है। क्वीन लूना ब्लूम को नजरबंद करने के लिए अपना फायदा समझती थी, जो उसने कर दिया। साथ ही वह स्टेला का वो गैजेट भी उतार देती है जो उसे जादू करने के लिए रोकता था। लेकिन स्टेला अपनी माँ की सच्चाई सामने आकर उससे बहुत ज्यादा नाराज है और वहां से वह चली जाती है। रूम पर आकर आयशा भी अपने बॉयफ्रेंड को कॉल करती है क्योंकि उसे पता चल चुका है कि ग्रे बिल्कुल फर्जी स्टूडेंट है और वह ग्रे को कॉल करती है और ग्रे को कॉल करने के बाद वह केवल एक ही बात पूछती है कि क्या तुम ब्लड विच हो। इस बात का ग्रे के पास कोई जवाब नहीं होता और आयशा समझ जाती है कि हाँ, ग्रे ही ब्लड विच है। आयशा जोर से रोने लगती है। ग्रे के पास भी सेबेस्टियन होता है जो बताता है कि सारा इल्जाम हम लोगों पर आया है, यानी कि रोजलिंड की हत्या का आरोप। रूम पर फ्लोरा सभी लोगों से बहस कर रही है। वह बोलती है कि हमें ब्लूम को वापस लाना होगा, लेकिन स्टेला बताती है कि मेरी माँ का फैसला आखिरी फैसला होता है, हम उसके खिलाफ नहीं जा सकते। वहीं स्काई को भी पता चल जाता है कि ब्लूम को सजा हो चुकी है, इसलिए वह उससे मिलने के लिए आता है, लेकिन भवानी और उसके लोग स्काई को पकड़ लेते हैं। जब फ्लोरा अकेली बैठकर अपनी स्टडी कर रही होती है तब उसके सामने वाले फूल मुरझा रहे होते हैं। फ्लोरा उन्हें बार बार उठाने की कोशिश करती है अपने जादू की मदद से, लेकिन वे बार बार मुरझा जाते हैं क्योंकि उनके पास वो पौधा होता है जो वो ग्रेवयार्ड से लेकर आई थी। इसलिए फ्लोरा इस पौधे के पास क्रिस्टल को रखती, जिससे क्रिस्टल की शक्ति उस पौधे के अंदर चली जाती है। जादू के अंदर कैद ब्लूम अपने पुराने दिनों को याद करती है, जहाँ पर वह अपने माँ बाप के साथ होती है, अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रही होती है। जहाँ ब्लूम को याद आता है कि उसने अपने घर को अपनी जादू की शक्ति से जला दिया था क्योंकि वो शक्ति आउट ऑफ कंट्रोल हो गई थी। लेकिन साथ ही ब्लूम को यह भी याद आता है कि उसकी माँ ने जादू की मदद से उस आग को काबू कर लिया था, और यह सोचते हुए ब्लूम की आंखों में आंसू आ जाते हैं। और इन आंसुओं को पोंछने वाला और कोई नहीं बल्कि मिस डाउलिंग होती है, जो अब आज़ाद हो चुकी है। और मिस डाउलिंग को आज़ाद कराने वाला कोई नहीं बल्कि फ्लोरा ही होती है। अब मिस डाउलिंग ने ब्लूम को भी आज़ाद करवा लिया है। इन्हें पता चलता है कि जो पौधा ये ग्रेवयार्ड के अंदर से लेकर आई थी उस पौधे के अंदर मिस डाउलिंग की आत्मा थी, और जब क्रिस्टल को इस पौधे के पास लाया गया तब डाउलिंग की आत्मा आज़ाद हो गई। और ये जो सामने खड़ी है ये और कोई नहीं बल्कि डाउलिंग की आत्मा ही होती है। मिस डाउलिंग भी ब्लूम से अकेले मिलना चाहती है, जहाँ पर मिस डाउलिंग बताती है कि मैं भी रोजलिन को मारने वाली थी, अच्छा हुआ कि तुमने रोजलिन को मार दिया। लेकिन ब्लूम बोलती है कि मेरे दिल पर बहुत ज़्यादा बोझ हो गया है। मिस डाउलिंग ब्लूम को बोलती है कि तुम इस जादू का इस्तेमाल करना सीखो, कोई दूसरा तुम्हें सिखाने वाला नहीं आने वाला और ना ही तुम्हारी मदद करने वाला है, तुम्हें इस जादू पर खुद ही कंट्रोल करना होगा। साथ ही मिस डाउलिंग एक और बात बोलती है कि पूरी दुनिया को बदलने की कोशिश मत करना, बस उन लोगों को बदलो जो तुमसे प्यार करते हैं, जिनकी तुम्हें परवाह है। इतना कहकर मिस डाउलिंग और ब्लूम आखिरी बार गले लगती हैं और मिस डाउलिंग की आत्मा हमेशा के लिए आज़ाद हो जाती है। और ये सभी फेरीज मिस डाउलिंग की आत्मा को जाता हुआ देखती हैं। वहीं सिल्वा भी अपनी टीम के साथ सेबेस्टियन की लोकेशन तक पहुंच जाता है, जहां पर ये सभी उसके घर में आगे बढ़ते हैं। लेकिन देखने पर पता चलता है कि पूरा का पूरा घर खाली होता है। शायद किसी को इनके आने की खबर सेबेस्टियन तक पहले ही पहुंचा दी है, और यह खबर पहुंचाने वाला और कोई नहीं बल्कि बिएट्रिक्स होती है। और सेबेस्टियन सीधा बिएट्रिक्स के पास आता है, जहां सेबेस्टियन बिएट्रिक्स को सभी लाइट बंद करने के लिए बोलता है। बिएट्रिक्स अपने जादू की मदद से स्कूल की सभी लाइट्स बंद कर देती है और फिर हम बहुत सारे क्रिएचर्स को इनकी तरफ आता हुआ देखते हैं। और इसी सस्पेंस के साथ हमारा यह एपिसोड यहीं पर पूरा हो जाता है। अब देखना ये होगा कि क्या क्वीन लूना ब्लूम को फिर से कैद करेंगी और ये सब फेरीज मिलकर कैसे उन स्क्रीपर्स को रोकती हैं। तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट एपिसोड की एक्सप्लेनेशन के साथ। बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.